हेलो बच्चों, स्वागत है आपका ALLEN डिजिटल के इस ऑनलाइन समुंदर में और हाजिर है हम एक बार फिर से आपके सामने। और आज Tejas Mark 2 में हम जो चैप्टर लेके आए हैं Differential Equation, ठीक है, तो बहुत अच्छी तरीके से आपके चैप्टर का अच्छी तरह से रिवीजन होने वाला है। JEE Advanced PYQ में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारी कहानी हम आज देखने वाले हैं, ठीक है। तो अपने कॉपी और पेन को लेके बैठ जाइए और जब जब यहाँ पे मैं क्वेश्चन करूँ तब तब आपका आंसर पहले से ही सॉल्व होना चाहिए और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के भेजें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन। सो Differential Equation के एनालिसिस की अगर बात की जाए 2013 से मैं 23 की बात करूं तो 2013 में 4 क्वेश्चन, 2014 में 1 क्वेश्चन, 2015 में 2 क्वेश्चन, 2016 में 2 क्वेश्चन, 2017 में 2, 2018 में 3, 19 में 1, 20 में 1, 21 में 1, 2022 में 2 क्वेश्चन और 23 में 2 क्वेश्चन। ओवरऑल हम देखें तो लगभग 21 क्वेश्चन यहाँ पे 2023 से दो, 2013 से 2023 में पूछे गए हैं, ठीक है। तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आप देख सकते हैं हर साल जो है इसका दबदबा कायम रहता है, हर साल चैप्टर में मतलब इस चैप्टर से क्वेश्चन आता ही आता है JEE Advanced में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम इस आज की इस session की इस क्वेश्चन के साथ। तो क्वेश्चन ध्यान से देखिए, consider the family of all the circles whose centre lies on the straight line this, कि जो सर्कल का सेंटर है वो इस पे लाई करता है। If this family of circle is represented by the differential equation this p y double dash plus q y dash plus one equal to zero, P और क्यू जो है वो एक्स वाई के फंक्शन है और यहाँ पे और वाई डैश, वाई डैश का मतलब यहाँ पे d y by d x, y double dash का मतलब d two y by d x. आपको देखना है कि इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, ठीक है। अब ध्यान से देखें, जो बोल रहा है कि जो सर्कल का सेंटर है वो इस लाइन पे लाई करता है, मतलब सेंटर का एक्स और वाई कोऑर्डिनेट सेम है, ठीक है। तो माना कि ए है तो उसकी जो सर्कल की इक्वेशन होगी वो क्या होगी, इक्वेशन ऑफ सर्कल क्या होगी, x square plus y square minus twice a x minus twice a y plus c is equals to zero. तो हम देख पा रहे हैं कि इन दोनों का जो सेंटर है वो क्या है, ए कोमा ए, जो इस वाली लाइन पे क्या कर रहा है, लाई कर रहा है। अब इस इक्वेशन से हमें क्या करनी है, इनकी Differential Equation को फॉर्म करना है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे जो पैरामीटर है वो दो पैरामीटर लगभग, मतलब दो ऑर्डर की, टू ऑर्डर की इक्वेशन होगी। तो एक बार डिफरेंशिएट करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, so differentiate with respect to x. आप विथ रेस्पेक्ट टू एक्स आप डिफरेंशिएट करोगे इस वाली इक्वेशन को तो क्या हासिल होगा, two x plus two y y dash और यहाँ पे आ जाएगा माइनस ऑफ टू ए, ये आ जाएगा minus of two a y dash और इसका हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि सर ए की वैल्यू को निकाला जा सकता है, दो से दो गया तो यहाँ पे आया x plus y y dash is equals to y dash plus one multiply by a, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सर ए की वैल्यू हम यहाँ पे निकाल चुके हैं, a is equals to x plus y into y dash divide by y dash plus one, ठीक है। और हमेशा हम कहते हैं कि जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स होते हैं उनको आप बक्से में बंद कर दीजिए, क्योंकि यकीनन ये आगे काम आने वाले हैं। एक चीज़ तो ये होगी। अब इसी इक्वेशन को हम आगे की तरफ चलते हैं। क्या है, x plus y into y dash, x plus y into y dash is equals to क्या आ रखा है अपने पास, y dash plus one times of a आ रखा है, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू तो हम वैसे ही यूज करने वाले हैं, साइड में एक बार फिर से लिख लें, the value of a is equals to x plus y into y dash divide by y dash plus one, ठीक है। अब इस इक्वेशन को एक बार फिर से हम डिफरेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में। So differentiate again with respect to x, x के रिस्पेक्ट में करोगे x का डिफरेंशिएशन तो हो जाएगा वन, u into we से करना पड़ेगा, y into y double dash और इसका हो जाएगा y dash, तो ये दोनों का मिलके हो जाएगा स्क्वायर इज इक्वल्स टू ये हो जाएगा अपने पास y double dash multiply by a, right, one का जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि yes sir y dash into इसके मल्टीप्लाई में ये चल रहा था और a की वैल्यू यहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ यहाँ से, वो अपने पास हो जाएगी y dash plus one times of x plus y into y dash, क्योंकि उस वेरिएबल को हमने हटा दिया, जो कांस्टेंट था वो यहाँ पे हट चुका है। अब सिंपल हमारे पास वो फॉर्म आ गई, डायरेक्ट आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं y dash का whole square plus y into y double dash plus one multiply by y dash plus one, multiply कर लें इसको, ये हो जाएगा x into y double dash y into y dash y double dash. इसको भी आप मल्टीप्लाई कर लें तो यहाँ से हमें जो हासिल होगा वो हम देख सकते हैं कि sir y dash cube plus y dash का whole square plus y into y dash y double dash plus y into y double dash, one से भी मल्टीप्लाई कर लें तो ये हो जाएगा y dash plus one is equals to x y double dash y multiply y y dash y double dash. इस वाली चीज़ से ये वाली चीज़ हमारे को क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। अब किस फॉर्मेट में आंसर लाना है वो भी हम बच्चे देख लेते हैं। कुछ इस अंदाज में y double dash then y dash, तो y डबल डैश के कोएफिशिएंट को हमने कलेक्ट करना चालू किया तो ये है y, ये है x, so y minus x multiply by y double dash, और y डैश की अगर बात कर ली जाए तो ये आ जाएगा y dash का होल स्क्वायर, एक वाई डैश यहाँ से आया, एक वाई डैश यहाँ से आ जाएगा, प्लस वाई डैश ये आ जाएगा प्लस वन, और कांस्टेंट नंबर जो देख पा रहे हैं plus one multiply by y dash, यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय वाई डैश है plus one is equals to zero. तो इस फॉर्मेट में हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं, ठीक है। और यहाँ से कंपेयर किया तो पी और क्यू की वैल्यू समझ में आ गई कि सर पी की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास आ रही है y माइनस एक्स, और क्यू की जो वैल्यू आ रही है वो यहाँ पे सामने है वाई डैश का whole square plus y dash plus one, ठीक है। अब ऑप्शन मैच करने की बारी, तो यहाँ पे p की वैल्यू y माइनस एक्स कहाँ पे दिख रही है, सर बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया, ए ऑटोमेटिकली यहाँ पे रॉन्ग हो गया। P प्लस क्यू करोगे तो क्या ये चीज़ हमारे पास आ जाएगी, y डैश का whole square plus y dash plus one, y dash का whole square plus y dash plus one, ये p y minus x p plus q ये भी यहाँ पे करेक्ट हो गया। तो बी और सी माइनस करोगे तो क्या ये चीज़ आ जाएगी, वाई माइनस एक्स नहीं, ये डी नहीं आ पाएगा। तो हम देख सकते हैं सर बी और डी जो है हमारा, सॉरी बी और सी जो है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो सिंपली एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बोलूंगा मैं, किस तरीके से वेरिएबल को हटाना था उसी तरीके से ये पूछा गया ये सवाल था। आई होप ये चीज़ आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ चुकी होगी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपके सामने JEE Advanced 2013 का पूछा हुआ ये सवाल, y into y dash satisfy this differential equation, ठीक है। इस Differential Equation को ये क्या करती है, सेटिस्फाई करती है, और y जीरो की value root seven, x greater than zero दे रखा है, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी। तो सबसे पहले बच्चों क्या करें, जो यहाँ पे लिख रखा है उसको रीअरेंज करने की कोशिश अगर मैंने की तो मैं देख पा रहा हूँ dy by D x कितना निकल के आएगा मेरा, dy by d x is equals to one by, या डी एक्स को उधर भेज दे, ये भी कर सकते हैं, dy ये आ जाएगा d x divide by eight root x root of nine plus root x, power minus में है तो ये क्या हो जाएगा root of four plus root of nine plus root, इतने सारे रूट है तो उसमें आप कंफ्यूज ना होए, हर एक रूट का हमें ध्यान रखना अनिवार्य है। अब इसका क्या करना, इंटीग्रेशन करना है, सिंपल सी बात है, वेरिएबल सेपरेबल से ये काम इजीली हो पा रहा है। इसका इंटीग्रेशन तो सर हम कर लेंगे कि ये आसानी से y हो जाएगा। इसका किस तरह से किया जाए, तो इसका करने के लिए हम देख सकते हैं कि sir root of four plus root of nine plus root x को अगर मैं टी स्क्वायर सब्सटीट्यूट कर दूं, ठीक है, तो कितना आएगा देखें, तो यहां पे हम देख पा रहे हैं ये आएगा one by two root of four plus root of nine plus root x multiply by, अब इस अंदर वाले का जो है वो होगा डिफ्रेंसिएशन, इसका जीरो ये हो जाएगा again two root of nine plus root x, और इसका भी कितना हो जाएगा two root x d x is equals to two t d t. ठीक है, तो दो इंटू दो चार चार आठ, मतलब जो पूरा ये लिखा हुआ है ये हमारा पूरा क्या बन जाएगा, टू टी डी टी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बन जाएगा। I hope ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुकी होगी। ठीक है, तो ये हमने किया इंटीग्रेशन ऑफ, इसको टी सब्सटीट्यूट किया, ये हो जाएगा d y is equals to, ये पूरा हमारा क्या बन चुका है, टू टी डी टी। बस इसका क्या कर दे इंटीग्रेशन, ये हो जाएगा y t square plus c, और टी स्क्वायर का मतलब मत भूलिएगा, ये पूरा टी स्क्वायर था। तो y is equals to root of four plus root of nine plus root x plus c. ठीक है, सी के लिए किस तरह से निकाला जा सकता है, कंडीशन हमें दे रखी है एक्स जीरो पे वाई रूट सेवन है, एक्स जीरो पे वाई जो है वो कितना है, रूट सेवन है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सर वाई रूट सेवन है तो ये हो जाएगा root seven, x zero three root seven, तो सी की वैल्यू यहाँ पे कितनी हासिल हुई, तो c is equals to zero. C zero हो गया तो हमारे पास y वाला जो फंक्शन आया वो clearly four plus root of nine plus root x आया। हमें क्या निकालना है, जब x two fifty, two fifty six रहा होगा तो y की वैल्यू कितनी है, तो सिंपल हम सब्सटीट्यूट कर देंगे x is equals to two fifty six. ठीक है, तो सिंपल सी चीजें हैं। तो ये हो जाएगा सोलह, सोलह और नौ कितने, पच्चीस, पाँच, पाँच और चार नौ, नौ का रूट थ्री, तब हमारा जो y आ रहा होगा वो आ जाएगा थ्री। ठीक है, तो ऑप्शन बी वो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट। ये सवाल पूछा गया था JEE Advanced 2013 में, ये भी बच्चों का सही हो गया होगा, ये मैं पूरी उम्मीद कर सकता हूँ। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिर अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, JEE Advanced 2018 का पूछा हुआ ये सवाल है। ये फंक्शन है R to R differentiable function है, एफ जीरो की वैल्यू जीरो है, y is equals to f x satisfy the differential equation this. तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, x belongs tending towards minus infinity, f x की वैल्यू कितनी आ रही है। ठीक है, तो यहां पे हम देख सकते हैं dy by dx is equals to two plus five y, five y minus two. तो क्लियरली हम देख सकते हैं कि सर इसको आप क्या कर दीजिए, वेरिएबल सेपरेबल वाला काम इजीली हो जाएगा ये। तो y को y की जगह पे ले आए आप, two plus five y, five y minus two is equals to d x. Four से मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है और आप इंटीग्रेशन यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, इंटीग्रेशन, अब इस फोर को क्या लिखा जा सकता है, ध्यान से देखें कि सर फोर को लिखा जा सकता है two plus five y minus of five y minus two divide by two plus five y five y minus two d y, और ये अभी तक चल ही रहा है। ठीक है, हम देख सकते हैं कि सर इसको सेपरेट किया जा सकता है और सेपरेट करने के बाद की कहानी जो हमारे पास बनेगी वो यहाँ पे क्या बनेगी वो भी देख लें। D y divide by five y minus two minus of d y divide by five y plus two is equals to integration of four times of d x. ठीक है, अब ऑब्वियस बात है सर ये क्या लिखा हुआ है, ये हो जाएगा one by five ln of mod five y minus two minus one by five ln of mod five y plus two is equals to ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस सी। ठीक है, फाइव मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास हो जाएगा ln of mod five y minus two divide by five y plus two is equals to twenty x plus यहाँ पे सी हो जाएगा। अब हम देख सकते हैं कि सर एक्स जीरो पे वाई भी जीरो है, एक्स जीरो रखोगे वाई भी जीरो है तो सी की वैल्यू यहाँ पे जीरो हो जाएगी। सी की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्लियरली हम देख पा रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं सर ये ओके ई की पावर फोर एक्स आ गया, ये काम हो गया हमारा। So L N of mod of five y minus two divide by five y plus two twenty x हमारा आ चुका है। हमें निकालना है कि एफ एक्स की value x tending towards minus infinity. अब ध्यान से देखिए आप, एक्स अगर माइनस इन्फिनिटी की ओर जाएगा, यहाँ पे हम लिमिट लगा सकते हैं कि sir limit x tending towards minus infinity, x minus infinity जाएगा तो हम देख पा रहे हैं कि ये कितनी ओर जाएगा। यहाँ से आप एल एन को हटा के लिखें ये चीज़ें कि sir mod of five y minus two divide by five y plus two is equals to e power twenty x. ठीक है, तो x tending towards minus infinity है तो ये हमारा जाएगा जीरो की तरफ, और ये जीरो का मतलब y की वैल्यू हो जाएगी two by five which is equals to point four. तो ये हमारा पॉइंट फोर की तरफ अग्रसर है। ठीक है, अगेन बोलूंगा वेरिएबल सेपरेबल की चीजें हैं, सिंपल कुछ नहीं करना है, y को y के साइड करो, x की x को साइड के करो और आंसर पाओ। सिंपल सा क्वेश्चन JEE Advanced 2018 में, ये भी बच्चों का करेक्ट हो गया होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिर अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, JEE Advanced 2020 का सवाल है ये। Let b be a non zero real number, zero नहीं है ध्यान रखें, और function R to R differential function है, एफ जीरो पे जो है y की वैल्यू वन है। ठीक है, और ये देखें f dash satisfy this equation, x belongs to ये r, then which of the following statement is और correct। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, एफ डैश है, is equals to f x divide by b square plus x square. तो again sir variable separable easily किया जा सकता है, तो इसको f dash divide by f x हो गया और ये भी x के रेस्पेक्ट में होगा b square plus x square. Integration किया तो ये हमारे पास आ रहा है L N of mod of f x और ये हो जाएगा one by b tan inverse b by, ठीक है। अब एफ ज़ीरो पे y की वैल्यू वन है, आप ज़ीरो रखोगे तो y one हो जाएगा, तो एल एन वन ज़ीरो हो जाएगा, तो c की वैल्यू भी यहाँ पे कितनी आ गई, ज़ीरो ही आई है। तो हमारे पास मॉड ऑफ एफ एक्स कितना आ रहा है, e power one by b tan inverse x by b. ये कहानी जो है हमें एफ एक्स की कहानी में ये हम देख पा रहे हैं, ठीक है। अब ऑब्वियस बात है सर, मोड को हटाओगे तो प्लस माइनस की कहानी लगेगी। F x is equals to plus minus of e power one by b tan inverse x by b, ठीक है। अब हम देख सकते हैं सर एफ जीरो पे y की वैल्यू वन आनी चाहिए, तो माइनस वाली पॉसिबिलिटी यहाँ पे समाप्त हो जाती है, क्योंकि हमारे को दे रखा है एफ जीरो पे y की वैल्यू वन है, तो ये हो जाएगा हमारे पास f x is equals to e power one by b tan inverse of x by b. वो क्लियर दे सकते हैं sir f x is equals to e power one by b tan inverse, मतलब ई की पावर में है ये, तो सर हमेशा ही पॉजिटिव होगा। For x belongs to R, b की वैल्यू पे डिपेंड भी नहीं करेगा, ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो। और हम देख सकते हैं हमारे पास एफ डैश बी कितना है कि सर एफ एक्स तो हमेशा पॉजिटिव होगा, एफ एक्स अगर पॉजिटिव होगा तो एफ डैश बी हमेशा पॉजिटिव होगा, बी की वैल्यू पे कोई डिपेंड नहीं करता। इसका मतलब एफ एक्स तो सर हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन रहने वाला है, बी कुछ भी हो, डिक्रीजिंग नहीं हो सकता। ऑप्शन बी यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा। अब एफ ऑफ माइनस एक्स निकालने की कोशिश करते हैं कि सर एक्स ये रहा, एफ ऑफ माइनस एक्स हमारे पास हो जाएगा e power minus one by b tan inverse of, क्योंकि tan और tan inverse of minus x कितना होता है, minus of tan inverse x, दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो ई पावर जीरो ये तो हो जाएगा वन। तो ये भी देख सकते हैं कि sir f x multiply by f of minus x one हो जाएगा for x belongs to R, ठीक है। दोनों को आप सेपरेट करोगे तो नहीं, जीरो नहीं आ पाएगा, तो ऑप्शन ए और सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुकी होगी। Option A और सी आर करेक्ट, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगला सवाल देखें। JEE Advanced 2022 में पूछा हुआ ये सवाल, if yx is the solution of differential equation this, x greater than 0, y1 की वैल्यू 2 है, slope of of curve is never 0, then हमें इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी। अगेन देखो वेरिएबल सेपरेबल कुछ भी नहीं, x dy minus of y square minus four y d x is equals to zero. तो ये हमारे पास हो जाएगा, y को y के साइड ले आए, d y y square minus of four y is equals to d x by x, right. Again sir four से आप चाहें तो मल्टीप्लाई कर लें, क्योंकि उसका कारण ये है कि हम उस चीज़ में लिखने वाले हैं y minus of y minus four और नीचे जो बन रहा है वो four L N of mod x plus c. अब मॉड को हम पॉजिटिव x भी लिख सकते हैं क्योंकि ये x ग्रेटर देन ज़ीरो है। ये हो जाएगा L N of y minus four divide by ये is equals to four of L N x plus c, right. अब जो इसने कंडीशन दे रखी है कि वाई वन एक्स वन पे वाई टू है, एक्स आप वन रखोगे तो ये ख़त्म, टू रखोगे तो हम देख सकते हैं कि sir two minus four, yes, x की वैल्यू वन रखने पर ये हो जाएगा ज़ीरो और वाई की वैल्यू टू है तो टू रख रहे हैं अपन यहाँ पे, तो ये हो जाएगा two minus four divide by two is equals to four times of L N one plus c. हम देख सकते हैं सर सी बराबर तो ज़ीरो आ गया, कुछ भी नहीं रहा। So this is equals to L N of mod of y minus four divide by y is equals to four times of L N x, ठीक है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि फोर आगे चला जाएगा तो mod of y minus four divide by y is equals to x की पावर फोर। यहाँ से दो पॉसिबिलिटी यहाँ पे निकलती है, प्लस माइनस दोनों की लेनी पड़ेगी। Y minus four divide by y is equals to plus of x power four, right. Y minus four divide by y is equals to minus of x power four. अब यहाँ पे हमारे पास कंडीशन ये थी कि सर x की वैल्यू वन रखने पर y की वैल्यू टू आनी चाहिए, राइट। ऐसा कहाँ पे आ रहा है वो ही हमें सेलेक्ट करना है। तो x की वैल्यू वन यहाँ पे रखेंगे तो सर y की वैल्यू जो टू है, x की वैल्यू वन रखने पर y की वैल्यू टू क्या इसमें आ सकती है, देख लेते हैं कि सर x बराबर वन रखे देखिए तो y minus four divide by y one नहीं, ये सर ये वाला तो वैसे ही रिजेक्ट हो जाएगा। X की वैल्यू यहाँ पे रखने पर टू आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। तो हमारा ये वाला जो फंक्शन है वो यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा, राइट। ये वाला फंक्शन सेलेक्ट हो गया। अब x रूट टू रखने पर y कितना आ रहा है, सर x बराबर रूट टू रखिए तो ये आ जाएगा y minus four divide by y और ये आ जाएगा हमारे पास माइनस फोर।
तो ये आ जाएगा y is equals to चार बटे पाँच। ये y की वैल्यू रूट टू रखने पर टेन को मल्टीप्लाई कर लें, टेन इसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे, so ten times of y root two रखने पर ये हो जाएगा दस इंटू चार बटे पाँच, the value will be eight. तो एट इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और ये JEE Advanced 2022 में पूछा हुआ सवाल है। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको इजीली समझ में आ चुका होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन JEE Advanced 2019 का पूछा हुआ सवाल। Let out denote the curve which is in first quadrant and let the point 1 comma 0 lie on it and let the tangent to this point P intersect the y-axis at point yp. If PYP has the length 1 for each point this, then which of the following option correct? ठीक है, तो पहले हम टेंजेंट की इक्वेशन लिख देते हैं। माना कि वो जो P point है वो हम मान लेते हैं स्मॉल x कॉमा y है, ठीक है, और यस जो yp point होगा उसके भी कोऑर्डिनेट यहाँ पे चाहे तो लिख सकते intersect the y at yp, तो वो p intersect p point ये हो गया। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लिख लेते हैं पहले। सो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हो जाएगी capital Y minus of y d y by d x at that point y dash capital X minus x. ठीक है, अब वाई एक्सिस पे वो उस पॉइंट पे कर रखी तो उसके लिए जो है एक्स जो है वो ज़ीरो हो जाएगा, तो कैपिटल वाई जो हमारे पास आएगा वो आएगा y minus of x times of y dash. ठीक है, तो वाई पी पॉइंट हमारे पास क्लियर है ज़ीरो कॉमा जो वाई पी पॉइंट आया जो कि वाई एक्सिस पे है, एक्स ज़ीरो है और उसका जो वाई कोऑर्डिनेट आया वो ये आया y minus of x y dash equal to zero. अब एक हमें हिंट दे रखा है कि जो इस सेगमेंट की जो लेंथ है वो यहाँ पे वन दे रखी है पी और वाई पी की, तो यहाँ पे पी कैपिटल वाई पी की जो लेंथ दे रखी है वो दे रखी है वन। डिस्टेंस फॉर्मूले से ये चीज़ इजीली लिखी जा सकती है, तो डिस्टेंस फॉर्मूले से मैंने लिखा दिस स्क्वायर, वाई से वाई गया, इसका स्क्वायर कर लें आप, एक्स स्क्वायर वाई डैश का भी यहाँ पे हो जाएगा square is equals to one. दोनों साइड स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, ये आ जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर वाई डैश का whole square is equals to one minus x square, x square से आप डिवाइड मार दें, so y dash is equals to root of one minus x square divide by x. ठीक है, रूट अपन उधर पहुंचाते हैं, वाई डैश की वैल्यू लिखा रहा हूँ प्लस माइनस में। अब ऑब्वियस बात है सर, फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात है, टेंजेंट हमें कट नहीं कर सकती, इसका मतलब d y by d x जो होगा और एक्स पॉजिटिव है, एक्स जो है पॉजिटिव है, तो d y by d x जो होगा वो क्या हो सकता है बच्चों, नेगेटिव ही होना आवश्यक है, पॉजिटिव हो सकता, पॉजिटिव होगा तो इंटरसेक्ट कर जाएगा। तो हमारा जो d y by d x है वो यहाँ पे आ जाएगा minus of root of one minus x square divide by x, ठीक है। उसके बाद कुछ बचता नहीं है, सिंपल सा एक इंटीग्रेशन होता है, ये हमारे पास हो जाएगा dy is equals to minus times of root of one minus x square divide by x d x, और इसका इंटीग्रेशन कर हम सब्सटीट्यूशन करते हैं x बराबर साइन थीटा रख लें, तो x बराबर साइन थीटा रखने पर जो हासिल होगा वो ये है। यहाँ पे तो हो जाएगा y, माइनस साइन हमारा एज इट इज चल रहा है, वन माइनस साइन स्क्वायर ये हो जाएगा cos, cos theta divide by x को हमने साइन थीटा रखा है, ठीक है, और डी एक्स बराबर हो जाएगा कॉस थीटा डी थीटा, तो ये हो जाएगा cos square theta d theta. Cos square को हम लिख सकते हैं one minus sine square, one minus sine square है, माइनस से मल्टीप्लाई कर लें, sine square theta minus one divide by sine theta d theta, y is equals to ये हमारे पास हो जाएगा साइन थीटा का integration minus of cosec theta का इंटीग्रेशन, राइट। तो क्लियरली हम देख पा रहे हैं कि सर हाँ इजीली ये बात अच्छी तरह से हमें समझ में आ चुकी है, कोई भी बड़ी बात यहाँ पे है नहीं। सबसे पहले d y by d x को सेलेक्ट करना अनिवार्य था कि सर वो तो नेगेटिव ही होना अनिवार्य है, तो एक्स पॉजिटिव होगा तभी जाके हो गया नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव होने के बाद हमने क्या देखा, एक्स बराबर साइन थीटा सब्सटीट्यूट किया ताकि d x equal to cos theta d theta आ सके। उसके बाद साइन थीटा का हमें इंटीग्रेशन पता रहता है, minus of cos theta, right, और इसका हो जाएगा माइनस माइनस ऑफ मतलब l n of cosec theta plus cot theta plus c, ठीक है। इसको मैं आगे जो है लिखना चाह रहा हूँ, y is equals to l n of cosec theta plus cot theta minus of cos theta plus c, ठीक है। और हमने क्या मान रखा है, x बराबर साइन थीटा मान रखा है, तो यहाँ पे अब हम इसको तब्दील कर देंगे, x अगर साइन थीटा है तो cos थीटा कितना हो गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, इसलिए हम पॉजिटिव ले रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे भी मोड नहीं लगाया क्योंकि पहले से ही पॉजिटिव है, वन माइनस दस, तो y बराबर ये हमारे पास हो जाएगा l n of one plus cos x, one plus cos x divide by sine, sine कितना है अपने पास x minus of root of one minus x square plus c. अब यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दे रखी है, वन कोमा जीरो से पास करता है, एक्स वन पे वाई जीरो है, अगर एक्स वन पे वाई जीरो है तो आप वन रखोगे तो ये जीरो जीरो वाई जीरो, तो सी की वैल्यू यहाँ पे हमारे पास आ चुकी है जीरो, तो हमारा जो फंक्शन आएगा वो आएगा y is equals to l n of One plus one minus root of one minus x square divide by x minus of root of one minus x square. ये हमारे जो है y की वैल्यू, इस तरह का ऑप्शन यहाँ पे कुछ दिख रहा है क्या? वन प्लस रूट, यस, यहाँ पे ए ऑप्शन तो हमें दिख गया कि बिल्कुल सही, ये बात सही है। और इसमें d y by d x हम पहले से ही निकाल चुके हैं, ये आ चुका था y dash, y dash into x plus, तो ये सर डी ऑप्शन भी यहाँ पे करेक्ट हो गया। तो हम देख पा रहे हैं ए ओ डी जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं बहुत ही एक साधारण सा सवाल ही बोलूंगा, कोई यहाँ पे दम वाली बात थी नहीं। जो लैंग्वेज लिखी हुई थी उसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद सिंपल हमें क्या करना था, इंटीग्रेशन करना था। क्लियर? तो ये बात अच्छी तरह से आपको समझ में आ चुकी होगी। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपके सामने ये देखो, JEE Advanced 2013 का ये सवाल है। A curve passes through the point 1, pi by 6. Let the slope of the curve at each point. ध्यान रखना स्लोप का मतलब क्या होता है, हम हमेशा पूरे साल भर तक बोलते आए हैं स्लोप स्लोप स्लोप, लेकिन जब लिखने का वक्त आता है तो वहां पे बच्चे जो है थोड़े से पीछे हट जाते हैं। ठीक है, तो हमें पीछे नहीं हटना है, स्लोप का मतलब हमें समझना है इस पॉइंट पे कि सर हमेशा पूरे साल भर तक यही बोलते आए हैं, d y by d x is equals to y by x plus secant of this, x positive है, कर्व आपको निकालना है, इस पॉइंट से पास करते हैं तो सिंपल से हमें दिख गया होगा कि sir y is equals to, ये तो होमोजीनियस दिख रहा है, तो v x d y by d x is equals to v plus x d v by d x. Substitute किया तो हमें जो हासिल हुआ वो देखें, ये आ जाएगा अपने पास v plus x d v by d x is equals to y by x की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी v plus of secant v, v से v भी यहाँ पे कैंसिल आउट हो चुका है और कुछ बचा नहीं है, ध्यान से देखें तो ये हमारे पास हो जाएगा cos v dv का integration is equals to dx by x का इंटीग्रेशन। ठीक है, cos v का हमें पता है सर sin v वैसे ही हो जाएगा और ln mod x होता है, लेकिन x पहले से ही पॉजिटिव है तो ln x लिख सकते हो। ठीक है, अब किस पॉइंट से v का मतलब भी हमें लिखना पड़ेगा y by x है, sin of y by x is equals to ln x plus c। हम देख सकते हैं x1 पे y पाई बाई सिक्स है तो x1 पे ये जीरो हो जाएगा, x1 और पाई बाई सिक्स में c तो हाफ आ जाएगा, c if half आ जाएगा तो sin of y by x is equals to ln x plus one by two.
Sine of y by x is equals to l n x plus one by two. Option A हमारा यहाँ पे क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। ये भी देख होमोजेनियस का बहुत ही बेहतरीन सवाल तो गया, बहुत ही ईजी क्वेश्चन JEE Advanced 2013 में। तो ये भ्रांति हमारे दिमाग में नहीं आनी चाहिए कि एडवांस बहुत ही हाई फाई लेवल पूछता है, ऐसी बात नहीं है। क्वेश्चन अच्छे भी हार्ड भी होते हैं, सारा कुछ एकदम से स्कैटर्ड होता है, लेकिन हमें वो पहचानना है, हमारी जो दिव्य दृष्टि है उससे हमें पहचानना है कि हमारा इजी क्वेश्चन, हमारा तुरंत होने वाला क्वेश्चन कौन सा है। ठीक है, इसी मोटिवेशन के साथ अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। ये देखो कि सर ये तो पहले तो आप Differential Equation को सॉल्व कीजिए फिर इंटीग्रेशन में जाइए। तो थोड़ा सा हमें यहाँ पे सबसे पहले देखते ही पता चल रहा है कि सर पहले एफ एक्स से सॉल्व करना अनिवार्य है। वो कहाँ से होगा ये देखो, एक्स जो है वो माइनस वन से वन है, ध्यान रखें। तो हम देख पा रहे हैं वैसे ये लीनियर Differential Equation बन रही है। इंटीग्रेशन फैक्टर जो है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर है, वो यहाँ पे हम निकाल पाएंगे ई की power this x divide by x square minus one d x that is equals to t हो तो ये वन बाई टू, तो ये हो गया l n of mod x square minus one. ठीक है, माइनस वन से वन है तो हमें पता है सर ये तो नेगेटिव ही ओपन होगा। तो सारी दिमाग चीज़ें एक साथ चलती हुई ये हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब ये जाके जाके हो गया पॉजिटिव, रूट आ गया तो ई जो बेस हो गया, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर हमारे पास निकल के आ गया root of one minus x square. जैसे ये लिखा अब सॉल्यूशन लिख लेंगे कि sir y multiply by integrating factor this is equals to q x power four plus two x divide by root of one minus x square multiply by integrating factor का इंटीग्रेशन आपको करना था। और अच्छी बात यह है कि सर ये तो कैंसिल आउट हो गया है, और कैंसिल आउट हो गया तो हमारे लिए और क्या चाहिए। ठीक है, तो ये आ जाएगा y multiply by root of one minus x square is equals to x की power five divide by five plus x square plus c, right. और कुछ कंडीशन यहाँ पे दे रखी है, बिल्कुल जीरो पे जीरो है, x जीरो रखोगे तो y भी जीरो आएगा, तो उससे तो सर c जीरो आ गया और हमारा एफ एक्स यहाँ पे ऑन है कि सर एफ एक्स हमारे पास जो निकल के आया है वो आया है x की power five divide by five multiply by root of one minus x square plus x square divide by root of one minus x square. ठीक है, अब इसमें भी बहुत अच्छी बात है कि हमें जो इंटीग्रेशन निकालना है वो minus root three by two से रूट थ्री बाई टू है। ठीक है, किंग्स यहाँ पे देखे ध्यान से, minus root three minus a से ए वाली प्रॉपर्टी लगाओगे तो सर ये तो ऑड फंक्शन है, ये तो सर ऑड फंक्शन है, तो सर फिर तो अच्छी तरीके से हम पता चल रहा है कि ये ऑड फंक्शन है तो ये जीरो हो जाएगा। तो उस प्रॉपर्टी के according minus root three by two से root three by two f x d x, इसको मैं लिख लूंगा टू टाइम्स ऑफ जीरो से root three by two, और चूंकि वो ऑड फंक्शन है वो तो वो जीरो हो जाएगा, तो यही बचेगा sir x square divide by root of one minus x square d x. अब इसका इंटीग्रेशन आपको करना है, इसका करना भी कोई बड़ी बात नहीं है। एक्स बराबर साइन थीटा सब्सटीट्यूट किया, d x equal to cos theta d theta, तो ये हमारे पास आ गया two times of theta zero, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू जो है वो सिक्सटी डिग्री है, pi by three, x square that mean sine square theta divide by ये हो जाएगा कॉस थीटा और डी एक्स ये हो जाएगा sir cos theta d theta. तो ये तो बिल्कुल जग जाहिर प्रॉपर्टी है। टू साइन स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हो, फॉर्मूले सर यह होने चाहिए कि टू साइन स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, हमें पता है सर कॉस टू थीटा कितना होता है, one minus two sine square, तो ये हो जाएगा one minus cos two theta का इंटीग्रेशन आपको करना है जीरो से पाई बाई थ्री में, जो कि हो जाएगा theta minus sine two theta divide by two. ये इंटीग्रेशन हो गया है। अब लिमिट ही रख रहा हूँ मैं जीरो से पाई बाई थ्री। पहले पाई बाई थ्री रखेंगे तो कितना आ जाएगा, पाई बाई थ्री, राइट, ये आ जाएगा माइनस रूट थ्री, ये रूट थ्री बाई टू, ये रूट थ्री बाई फोर हो जाएगा, माइनस जीरो रखोगे तो यही है, तो pi by three minus root three by four, pi by three minus root three by four. Option B यहाँ पे क्या हो जाता है हमारा, करेक्ट हो जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा कि पहले तो आपको Differential Equation को सॉल्व करना था, फिर एफ एक्स वहां से जो निकल के आया ये इंटीग्रेशन करना था। ऑब्वियस बात है ऑड फंक्शन को आपको पहचाना अनिवार्य है ताकि ये प्रॉपर्टी आप अप्लाई कर सको। क्लियर? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा JEE Advanced 2016 का ये सवाल कि जो फंक्शन है वो जीरो डोमेन जो है ओपन जीरो से infinity, R be a differential function such that this this for x belongs to zero से infinity, f one can not be one. अब बताओ कौन कौन से ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो पहले हम पहचान लेते हैं कि ये दिए क्या रखा है। एफ डैश मतलब हमें पता है sir d y by d x, ये वाई आप इधर ला सकते हो, ये हो जाएगा y by x is equal to two. तो हम क्लियरली सब देख पा रहे हैं तो एक लीनियर Differential Equation बन गई है जिसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी काफी इजी है, e power d x by x. अब एल एन मॉड एक्स आएगा चूंकि पॉजिटिव है तो एल एन एक्स हो जाएगा, तो ये हमारे पास आ गया x। सॉल्यूशन लिखने की बारी आई, y multiply by x integration of two x d x. तो sir y multiply by x x square plus c. अब यहां पे इन्होंने दे रखा है f one can not be one, तो सर इसका मतलब c can not be zero, यहां से ये पता चला because f one can not be one. चलो अच्छी बात है। तो यहां से सर एफ एक्स निकल के हमारे पास आ रहा है x plus c by x, ठीक है। यहाँ पे एफ डैश एक्स भी निकाल लें, ये आ जाएगा one minus c by x square. F dash one by x भी निकाल लें, one minus c x square, क्योंकि सारी चीज यूज होने वाली है। अब देखते हैं पहला ऑप्शन क्या कहता है, f dash one by x when limit x tending to zero plus. तो f dash one by x निकाल चुके हैं, जीरो प्लस लिमिट जाएगी तो वन की तरफ जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है सर, ऑप्शन ए तो करेक्ट हो गया। X multiply by f of one by x two, जब लिमिट ये जा रही है एफ वन बाई एक्स रखना, तो sir f one by x रखूंगा तो ये आएगा one by x plus c into x, इसको एक्स से मल्टीप्लाई करो, अब लिमिट जीरो प्लस में जाएगी तो सर ये तो वन की तरफ अप्रोच करेगा, टू की तरफ अप्रोच नहीं करेगा, तो ये गलत हो गया। X square f dash x, x square देखें, एफ डैश एक्स हमने निकाल रखा है, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर लें इनको, तो sir x square into f dash x करूंगा तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सी। अब इसको जीरो प्लस में रखूंगा तो क्या जीरो आएगा? नहीं सर, जीरो नहीं आएगा, माइनस सी आएगा। और मैं हमें देख रखा है कि सी पहले से ही जीरो नहीं हो सकता, तो ये भी नहीं हो सकता। अब ये कह रहा है कि for all x belongs to zero seven f x जो है माइनस टू से टू होना चाहिए इसके अकॉर्डिंग, लेकिन हमें ये सर पता है कि ये हमारा एफ एक्स है, x plus c by x है, ठीक है। अब माना कि मैं जीरो प्लस पे जाऊं अगर, ठीक है, फॉर अगर मैं सी पॉजिटिव मानूं और एक्स अगर जीरो प्लस पे जाऊं तो हमें पता है सर एफ एक्स की वैल्यू जो आएगी वो इन्फिनिटी की तरफ जाएगी। अगर एफ एक्स की वैल्यू इन्फिनिटी की तरफ जाएगी तो इसका मतलब ये एक बाउंडेड फंक्शन तो नहीं है, बाउंडेड फंक्शन अगर नहीं है तो ये कैसा सॉल्व जो है राइट हो सकता है। एक ही ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा which is A option. Again linear differential equation का एक बहुत ही सिंपल सा सवाल JEE Advanced 2016 में पूछा गया था। क्लियर? आई होप ये सारे बच्चों का करेक्ट हो गया होगा। कमेंट बॉक्स में आंसर करके अगले क्वेश्चन का भी आपको इसी तरह से बताना है, ठीक है। चलिए अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, JEE Advanced 2023 में पूछा हुआ ये सवाल। वन से इन्फिनिटी से आर एक डिफरेंशियल फंक्शन है, f one one by three, ये एक रिलेशन दे रखा है, e denote base of natural logarithm, हमें एफ ऑफ ई की वैल्यू निकालनी है। तो जब भी इस तरह की चीजें आती है तो हमें पता है न्यूटन लेमिनिस जरूर याद आती है।
जब भी इस तरह की चीज़ें आती है तो हमें न्यूटन लेमिनिस ज़रूर याद आती है और आनी भी चाहिए। X into f x minus of x cube by three, ठीक है, डिफ्रेंशिएट करें x के रेस्पेक्ट में, ये आ जाएगा three times of f x is equals to x into f dash x plus f x minus of x square, ठीक है। तो हम देख पा रहे हैं सर ये आ जाएगा two times of f x x into f dash x minus of x square, ठीक है। तो पूरा एकदम व्यवस्थित तरीके से लिख सकते हैं अपन। एक्स से आप डिवाइड कर लें तो ये आ जाएगा two d y by d x minus of two y by x is equals to x, ठीक है। एफ एक्स यहाँ पे वाई है, एफ डैश मतलब d y by d x, x से हमने डिवाइड कर दिया तो टू बाई एक्स आ गया और इसको इधर शिफ्ट कर दिया, इसको इधर। बाकी हम देख सकते हैं सर ये तो बहुत ईजीली लीनियर Differential Equation बन रही है, जिसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी यहाँ पे निकाल लें। एक्स जो है पॉजिटिव है तो सर इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाला तो ये आ रहा है हमारा e power minus of two d x by x जो कि एल एन एक्स हो जाएगा, ये आ जाएगा one by x square, right. तो सॉल्यूशन लिखा y multiply by one by x square whole integration of one by x square multiply by x, differential देख सकते हैं x x l n x हो जाएगा, मोड नहीं आएगा क्योंकि एक्स पहले से ही पॉजिटिव है, एल एन एक्स प्लस सी। कुछ कंडीशन यहाँ पे दे रखी कि सर हाँ एक्स वन पे वाई की वैल्यू वन बाई थ्री है, एक्स वन रखा तो ये जीरो, ये वन रखा और वाई की वैल्यू है वन बाई थ्री, तो सी की वैल्यू हमारे पास आ गई one by three, right. So y by x square is equals to l n x plus one by three. हमें क्या चाहिए सर, एफ ऑफ ई की वैल्यू, मतलब जब एक्स ई रहा होगा तब वाई की वैल्यू कितनी है, l N E one, four by three, four e square by three, four e square by three, option C हम देख पा रहे हैं यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत ही इजी क्वेश्चन, न्यूटन लेमिनिस का जरूर इस्तेमाल किया गया है। उसके बाद सिंपल सी लीनियर Differential Equation ये बन जाती है। आई होप ये क्वेश्चन भी बच्चों का सही हो गया होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने JEE Advanced 2023 का ये सवाल है। For x belongs to R, y x be a solution of differential equation this such that y of two seven दे रखा है, देन हमें मैक्सिमम वैल्यू इसकी निकालनी। तो सबसे पहले इससे आप डिवाइड मार दें तो एक लीनियर Differential Equation की फीलिंग आपको यहीं पे आ जाएगी।
ठीक है, तो लीनियर Differential Equation साफ दिखाई दे रही है, तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर सबसे पहले हम निकाल लेते हैं। E power of minus of two x divide by x square minus five d x, इसको टी रखेंगे तो ये हो जाएगा। तो हम देख पा रहे हैं सर ये हो जाएगा one by x square by five, right. So अब सॉल्यूशन लिख रहा हूं मैं, y multiply by integrating factor this minus of two x multiply by x square by minus five, integrating factor से भी यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लें तो यहाँ से ये चीज़ें कैंसिल हो जाती है, तो y divide by x square by five, तो ये हो जाएगा minus x square plus c. Condition यहाँ पे क्लियर है, एक्स टू पे वाई सेवन, तो आप एक्स टू रखोगे तो y की वैल्यू आनी चाहिए सेवन, तो यहाँ से देख पा रहे हैं एक्स टू रखोगे तो ये कितना आएगा minus seven minus four plus c, c बराबर आ जाएगा माइनस थ्री। सी बराबर माइनस थ्री आने का मतलब y की वैल्यू क्लियर है, x square plus three and x square plus five, right. अब इसकी हमें y की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, एफ एक्स है ये, तो एक्स स्क्वायर को सर t सब्सटीट्यूट कर दें जो कि पॉजिटिव रहा है, क्योंकि हमें ऑब्वियस बात है सर पॉजिटिव हो जाएगा। Now t greater than zero हो जाएगा, तो हम देख पा रहे हैं कि sir y is equals to minus of t plus three and t plus t minus five, sorry यहाँ पे माइनस आएगा, तो y is equals to t square minus five, ये हो जाएगा माइनस टू टी और ये हो जाएगा माइनस ऑफ पंद्रह, राइट। अब हम देख सकते हैं सर इसका डिफरेंशिएट करेंगे t के रिस्पेक्ट में, तो t बराबर वन पे ये मैक्सिमम वैल्यू आएगी, t बराबर वन का मतलब एक्स स्क्वायर भी यहाँ पे कितना हो जाएगा वन, तो वन पे मैक्सिमम वैल्यू आएगी। ठीक है, हम देख सकते हैं कि d y by d two t minus two, t बराबर वन, तो ये मैक्सिमम वैल्यू हमारे वन पे आएगी, तो ये आ जाएगी one minus two minus fifteen, तो हम देख सकते हैं minus one minus sixteen plus sixteen, तो हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी एफ एक्स की वो हमारे पास आ जाएगी sixteen. Sixteen is the correct answer. और हम देख सकते हैं कि इस तरह का सवाल जो है वो JEE Advanced 2023 में पूछा हुआ है। क्लियर, आई होप ये क्वेश्चन भी आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला सवाल अपने सामने कुछ इस तरह, JEE Advanced 2021 का ये सवाल है। For any real number alpha beta y alpha beta belongs to x belongs to R, the solution of this differential equation. ठीक है, ये मल्टीप्लाई में है और वाई वन की वैल्यू वन दे रखी है, तो हमें देखना है कौन कौन सा ऑप्शन इसमें सेलेक्ट हो सकता है। तो सबसे पहले इस Differential Equation पे हमारी निगाह होनी चाहिए। डी एक्स यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, एलसीएम लेके मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आ जाएगा d y Alpha y d x is equals to x e power beta x d x, ठीक है। हाँ, तो इस पूरे को मैं ई पावर अल्फा एक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ई पावर अल्फा एक्स, इसको भी मैंने ई पावर अल्फा एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। तो जो आप हमारे पास हासिल हुआ है तो वो देखें, इधर हम देख सकते हैं sir differentiation of y into e power alpha x जो है हासिल होगा, और इधर जो है हमारे पास x multiply by e power alpha plus beta x d x, ठीक है। तो यहाँ से हमें थोड़ा सा दो केसेस बनाने की नौबत यहाँ पे आ चुकी है कि हो सकता है अल्फा बीटा जो है यहाँ पे जीरो हो, दूसरा केस ना हो। तो सबसे पहले होने की प्रोबेबिलिटी को हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो केस वन यहाँ पे हम ले लेते हैं कि alpha plus beta not equal to zero है, ठीक है। उस केस में हमें यहाँ पे इंटीग्रेट करना है, ठीक है। तो अब d y differentiation of y into e power alpha x, और ये यहाँ पे लिखा हुआ है x multiply by e power alpha plus beta x d x, integration किया है यहाँ पे, ठीक है। ये तो आईलेट से हो जाएगा, इसका जो इंटीग्रेशन है ये आया y multiply by e power alpha x, ठीक है। तो आईलेट से यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि ये हमारा सेकंड फंक्शन हो जाएगा, ये हमारा फर्स्ट फंक्शन हो जाएगा। तो इसका इंटीग्रेशन आएगा e power alpha plus beta x divide by alpha plus beta minus of integration of first का डिफरेंशिएशन, सेकंड का इंटीग्रेशन और अगेन इंटीग्रेशन, ठीक है। तो इसको अब आगे लिख देता हूँ, y into e power alpha x, x into e power alpha plus beta times of x divide by alpha plus beta, और इसका भी आप इंटीग्रेशन करोगे तो अल्फा प्लस बीटा डिवाइड जो है डिवाइड में आ जाएगा। तो ये हमारे पास हो गया minus of e power alpha plus beta x divide by alpha plus beta का होल स्क्वायर प्लस सी, ठीक है। तो ऑप्शन से यहाँ हमें देख सकते हैं कि यहाँ पे टू टू सब में यही चल रहा है ई पावर में एक्स स्क्वायर में। तो यहाँ पे हम कर सकते हैं कि सर यहाँ पे अगर मैं अल्फा वन रखता हूँ और बीटा भी यहाँ पे वन रखता हूँ तो हमारे पास जो हासिल होगा वो क्या हासिल होगा, देखें ये आ जाएगा y e power x is equals to x e power two x, alpha plus beta यहाँ पे आ जाएगा टू, और similarly minus of e power two x टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर <clears throat> प्लस सी हो जाएगा, राइट। और सी की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास एक कंडीशन है, एक्स वन पे वाई वन दे रखा है, एक्स वन पे वाई की वैल्यू हमारे पास वन है, तो ये हमारे पास हो जाएगा e is equals to e power two divide by two minus e power two divide by four plus c, right. तो सी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है, ये हम देख सकते हैं कितना हो जाएगा, c is equals to e minus of e power two divide by four. ये हमारे पास c की वैल्यू आ गई। तो हमारे पास y into e power x is equals to x e power two x divide by two minus of e power two x divide by four, और c की वैल्यू हमारे पास आ गई है e minus of e square by four. कुछ इस तरह की चीज़ें हैं। अब आंसर किस फॉर्मेट में दे रखा है वो हमें देखना पड़ेगा। सब में ई पावर माइनस एक्स चल रहा है तो ऑब्वियस बात है ई पावर एक्स से आप डिवाइड मार दीजिए, तो ई पावर एक्स से आप डिवाइड मारेंगे तो ये क्या आ जाएगा, e x e power x divide by two minus of e power x divide by four e power, ये आ जाएगा हमारे पास minus x e minus e square by four, ठीक है। तो ये हमारे पास एक वाई तो ये दिख रहा है कि e power x e minus e square by four, इस तरह की चीज़ें कुछ दिख रही है या नहीं। E power x e minus e square by four minus में, ऐसा तो ई पावर एक्स हम कॉमन भी ले लें, e square by two common ले लेंगे तो x minus one by two ये भी आ जाएगा। तो हम देख सकते हैं सी ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है, सी ऑप्शन हमारा जो है वो मैच कर चुका है। अब दूसरा केस यहाँ पे देखें कि अल्फा प्लस बीटा अगर जीरो हो गया, कि सर अल्फा प्लस बीटा अगर जीरो हो गया तो इसमें क्या बचा फिर, कि सर अल्फा प्लस जीरो होने पर हमारे पास ये बच रहा है d y of e power alpha x is equals to, ये तो जीरो हो गया पूरा, एक्स डी एक्स, ओनली यही बचा है और कुछ भी यहाँ पे नहीं बचा है। डिफरेंस यहाँ पे क्या कर लेंगे हम, इंटीग्रेशन कर लें, तो इंटीग्रेशन करने के बाद हमारे पास जो बचा है वो है y of e power alpha x और ये आ जाएगा x square by two plus c. Clear? तो ये क्लियरली हम देख पा रहे हैं यहाँ पे। अब ऑब्वियस बात है सर, इसमें भी आप अल्फा वन ले लें क्योंकि ई पावर माइनस एक्स उधर चाहिए तो अल्फा वन ले लें, तो ये आ जाएगा y e power x x square by two plus c. Again x one पे वाई भी वन, एक्स वन रखोगे तो वाई भी वन पाओगे, तो e minus one by two, ये हमारे सी की वैल्यू हो गई। तो ये हमारे पास आ गया y into e power minus x multiply by x square by two और सी की वैल्यू हमारे पास आ गई e minus one by two. ये हमारा कुछ इस तरह की चीज़ें e minus one by two करके ई पावर माइनस एक्स से भी मल्टीप्लाई कर लिया है, यस, ठीक है, x square by two e power minus x, yes. Option A यहाँ पे क्या हो जाएगा, दोनों, तो दोनों यहाँ पे देख सकते हैं हम, ऑप्शन ए और सी जो है दोनों करेक्ट हो जाएंगे। तो दो केस बना के हमें काम करना था और दोनों केस बना के इजीली ये काम करवाया। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपके सामने देखें, JEE Advanced 2015 में पूछा हुआ ये सवाल है। Y x be a solution of differential equation this, y zero two दे रखा है, हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इज आर दोनों कौन सा करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे वाई डैश का मतलब मैं यहाँ पे लिखता हूँ d y by d x one plus e power x को हम डिवाइड मार देते हैं, तो ये हमारे पास हो गया d y by d x plus e x divide by one plus e power x y is equals to one divide by one plus e power x, ठीक है। तो क्लियरली हम देख सकते हैं सर ये तो एक लीनियर Differential Equation बन गई जिसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर हम यहाँ पे निकाल रहे हैं। ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया ई पावर, इसका integration e power x divide by one plus e power x d x, इसको टी रखोगे तो ऊपर डी टी बैठा हुआ है, एल एन वन प्लस, तो ये सर ये तो क्लियरली हो गया one plus e power x, ये हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया। अब लिख रहे हैं सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन लिखना भी सर बहुत ही ईजी है। Y multiply by one plus e power x is equal to integration of integrating factor one plus e power x multiply by q, that is one plus e power x। तो सर ये तो आ गया y multiply by one plus e power x is equals to x plus c, right। c के लिए यहाँ पे निकाल सकते हैं क्योंकि x zero पे y टू दे रखा है, तो सर c की वैल्यू तो यहाँ पे फोर आ गई, x ज़ीरो पे y टू देने का मतलब सर देख सकते हैं c की वैल्यू यहाँ पे फोर आ चुकी है। तो हमारे पास जो y आया है वो कुछ इस अंदाज में आया है x plus four divide by one plus e power x, ठीक है। कुछ इस तरह की चीज़ें, एक्स माइनस फोर रखोगे तो y की वैल्यू जीरो आएगी, बिल्कुल आएगी सर, ऑप्शन है तो यहाँ पे करेक्ट हो गया, तो b ऑटोमेटिकली रॉन्ग हो गया। अब देखना है कि y x is critical point minus one से जीरो या नहीं है, ये देखना है। तो इसके लिए सर हमें d y by d x तो निकालना पड़ेगा, और d y by d x यहाँ पे कितना है कि sir d y by d x निकाला तो हम देख पा रहे हैं ये आ रहा है one plus e power x का whole square, u by v से कर रहे हैं, one plus e power x इसका differentiation minus x plus four e power x, right. So d y by d x is equals to, ये हमारे पास आ जाएगा ई पावर एक्स, ये चीज़ें चली जाएगी, ई पावर एक्स से ई पावर एक्स यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। तो हम देख पा रहे हैं सर ये हमारे पास जो आया वन, और ई पावर एक्स को आप चीज़ें को निकाल दें तो ये हमारे पास minus of e power x minus of e power x x plus three, ये बच रहा है इधर तो, राइट। और नीचे जो चल रहा है वो चलने दें, नीचे जो चल रहा है वो यहाँ पे चलने दें, ठीक है। तो चाहे तो मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, minus of x into e power x और फोर माइनस फोर है, ये प्लस है तो माइनस का थ्री यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब ये कह रहा है कि y x has critical point minus one से जीरो, तो यहाँ पे हम इसका वन जीरो पे भी देख लें कितना आ रहा है और माइनस वन पे भी यहाँ पे देख लेते हैं कितना आ रहा है। तो हम देख सकते हैं सर जीरो रखेंगे, d y by d x sir x बराबर जीरो पे हम देख पा रहे हैं, जीरो पे कितना आएगा, जीरो पे सर हम क्लियरली देख पा रहे हैं ये तो नेगेटिव आएगा। सिमिलरली अगर माइनस वन पे चेक करें d y by d x minus one पे चेक करें तो सर माइनस वन पे ये आ जाएगा वन, माइनस वन पे आ जाएगा टू बाई ई, और नीचे भी देख सकते हैं one plus one by e का होल स्क्वायर। तो क्लियरली सर ये हम देख पा रहे हैं ये जो आएगा वो है पॉजिटिव, राइट। तो इसका हम देख सकते हैं डिफ्रेंशिएशन निकाला सर, जीरो पे जो है लेस देन जीरो है, माइनस वन पे सर ये पॉजिटिव है, तो इसका मतलब कंफर्म बात है कि सर ये इंक्रीज होकर डिक्रीज होने की जो है कोशिश की गई तो एक्स एक्सिस को ज़रूर कट करेगा, इसलिए यहाँ पे क्या होगा इसका क्रिटिकल पॉइंट जो है ज़रूर जो है मौजूद होगा। I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो y x is a critical point in the interval minus one से जीरो, तो ऑप्शन सी भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो ए और C is the correct answer. I hope ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी होगी। क्लियर? चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपके सामने JEE advance I I T advance 2013 का सवाल है ये। Function close one by two से one are the set of all real number be a positive non constant differential function this f dash x less than two into f x one by two पे वन दे रखा है, तो हमें इसकी वैल्यू देखनी है कि किस इंटरवल में लाई कर सकती है। तो सबसे पहले कि सर जो लिखा हुआ है उसको ध्यान से देखें, f dash x minus two times of f x less than zero, ठीक है। अब इस पूरे को मैं e power minus two x से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, तो वैसे पॉजिटिव है तो कोई इनइक्वलिटी पे फर्क नहीं पड़ने वाला। तो e power minus two x पे मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास ये चलचित्र आया, और हमने ध्यान से देखा कि सर ये तो एग्जैक्ट डिफरेंशियल बना किसका, e power minus two x f x का। इसका डिफरेंशिएशन लेस देन जीरो है, इसका डिफरेंशिएशन लेस देन जीरो है, तो सर इसका मतलब ये जो होगा एक डिक्रीजिंग फंक्शन की श्रेणी में आएगा, राइट। इसका फंक्शन, इसका मतलब ये वाला जो फंक्शन होगा, इसको माना कि मैं जी एक्स माना है, तो सर ये एक डिक्रीजिंग फंक्शन होगा, डिक्रीजिंग फंक्शन होगा तो मतलब वन बाई टू पे वैल्यू ज्यादा होगी, right. So e power minus two x f x one by two पे आप वैल्यू निकालोगे तो ये सर वन बाई ई, इस पे वैल्यू जो होगी ऑटोमेटिकली सर ज़्यादा होगी, दैट मीन्स एफ एक्स जो होगा less than e power two x minus one होगा, ठीक है। लेकिन हमें इस इंटीग्रेशन के बारे में चर्चा करनी है कि सर ये तो पॉजिटिव जरूर है, तो इसका मतलब ये ग्रेटर देन जीरो तो होगा इसका इंटीग्रेशन, तो इसका मतलब जीरो वन बाई टू से one f x d x positive है तो पॉजिटिव जरूर होगा, लेकिन less than e power minus two है, तो सर इस इंटीग्रेशन से तो छोटा ही होगा, राइट। तो ये आ जाएगा, इसको आई मान लेता हूं मैं, तो ज़ीरो आई, और इसका हम देख पा रहे हैं सर इसका आप करोगे तो कितना आएगा, e की power two x minus one divide by two, e power two x minus one divide by two. अब आपको लिमिट ही रखना है, कुछ नहीं करना है, one by two one, one रखोगे तो e by two, one by two रखोगे तो वन, तो ये हमारे पास आ जाएगा। यहाँ लिख देता हूँ मैं, आई जो हो जाएगा हमारे पास ज़ीरो, वन रखोगे तो e by two minus one by two, that means e minus one divide by two. इस तरह की चीज़ें इस इंटरवल में लाई करेगा। ऑप्शन डी हमारा क्या हो गया, ऑटोमेटिकली करेक्ट हो गया। तो ये हमारा देख सकते हैं एडवांस 2013 में पूछा हुआ सवाल, बड़ा इजी क्वेश्चन है। E power minus two two x से मल्टीप्लाई करके एग्जैक्ट डिफरेंशियल बना दिया और दैट्स इट। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखें ध्यान से, JEE Advanced 2013 का सवाल। अब तेरह में, सॉरी 2017 का सवाल, अब तेरह में सत्रह में इस डेटा में कोई ज़्यादा अंतर नहीं लग रहा है, ऑप्शन में थोड़ा अंतर हो सकता है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें लगभग सेम है, तो हम अप्रोच भी वहां पे सेम रखने वाले हैं। ये फंक्शन है are to R differential function है, कुछ इस अंदाज में है, एक्स बिलोंग्स टू आर है, एफ जीरो वन है, तो टेक्निक सर वही होने वाली है। F dash x greater than two times of f x, right. So f dash x minus of two times of f x greater than zero, right. तो मैं e power minus two x से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, ऐसा करने से सर ये हुआ, ये बना differentiation of e power minus two x f x greater than zero. अब सर इसको मैं अगर जी एक्स मानूं, इसका मतलब ये अब की बार ग्रेटर देन जीरो तो इंक्रीजिंग फंक्शन हुआ सर, अब की बार ये इंक्रीजिंग फंक्शन की श्रेणी में आया है, इंक्रीजिंग फंक्शन की श्रेणी में आया है। x belongs to are है, ध्यान से देखें। अगर मैं जीरो प्लस की बात है, सब में जीरो से इन्फिनिटी ही दे रखा है, ध्यान रखें। तो सर ऑब्वियस बात है इंक्रीजिंग आपने जी एक्स माना है तो ऑब्वियस बात है जो इसको जी एक्स माना है इंक्रीजिंग है, जी डैश जो है पॉजिटिव है, तो जी एक्स की वैल्यू यहाँ पे जी जीरो से ज़्यादा होगी। तो जी जीरो की वैल्यू हम देख सकते हैं, जी जीरो आप निकालोगे तो एफ जीरो वन ये भी वन हो जाएगा, राइट। तो e power minus two x f x ये देयरफॉर जीरो से इन्फिनिटी की और की मैं बात कर रहा हूँ, राइट। तो एफ एक्स की वैल्यू इसकी जो है बड़ी तो हम जीरो से इन्फिनिटी में देख रहे हैं, राइट। तो e power minus two x f x greater than g zero की वैल्यू कितनी है, वन। तो सर एफ एक्स की value e power two x से तो बड़ी हो गई, तो हमारा ऑप्शन जो है ये वैसे ही क्या हो गया, करेक्ट हो गया, जीरो प्लस की हम अगर बात कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सर वो क्या लिखा हुआ है, पहले से हमें दे रखा है सर एफ डैश एक्स जो है वो ग्रेटर देन टू एफ, हमारा f x greater than e power two x से आया तो ये ग्रेटर देन टू होगा, ऑब्वियस बात है ई पावर टू एक्स की वैल्यू जो है वो बड़ी होगी, जीरो से इन्फिनिटी की ओर की बात करें क्योंकि जीरो रखोगे तो ई पावर जीरो वन हो जाएगा, तो ग्रेटर देन टू तो होना तय है। तो एफ एक्स डिक्रीजिंग है नहीं है sir, f x increasing function है, एफ एक्स इंक्रीजिंग फंक्शन है, इस पे चर्चा करने की बात की गई है। तो सर हम देख सकते हैं कि एफ एक्स जो है greater than e power two x आया है और एफ एक्स इंक्रीजिंग फंक्शन है, बिल्कुल कि सर जी एक्स अगर इंक्रीजिंग हुआ तो एफ एक्स भी क्या होगा यहाँ पे हमारा इंक्रीजिंग होगा, क्योंकि जी एक्स बराबर ये चीज़ हमारी आई, जी एक्स इंक्रीजिंग है, ई पावर टू एक्स पहले से ही इंक्रीजिंग है तो एफ एक्स भी इंक्रीजिंग है, बिल्कुल है, सी ऑप्शन है। F dash x less than e power two x for zero से इन्फिनिटी, सर ये तो greater than e power two x की बातें कर रहा है, ये भी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा। ऑप्शन ए और सी हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया। तो ये बहुत ही उसी तरह का सवाल है जो तेरह में पूछा हुआ सवाल है, थोड़ा सा यहाँ पे मॉडिफिकेशन करके लेस देन की जगह ग्रेटर देन किया, इतना ही अंतर यहाँ पे किया गया था और 2013 में पूछा हुआ ये सवाल था। आई होप सारे बच्चों का यहाँ पे करेक्ट हो चुका होगा। क्लियर? चलिए अगले सवाल की ओर। अगला सवाल भी ध्यान से देखें। लेट आर फंक्शन है, are to are define है, function g R to R, दो नॉन कांस्टेंट डिफरेंशियल फंक्शन है। एफ डैश एक्स की वैल्यू हमें ये दे रखी है for x belongs to R, याद रखिएगा। एफ वन जी टू की value one, then which of the following statement is an are true. तो सबसे पहले ये देखें, इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूं, ये लिखा हुआ है f dash x is equals to E power f x multiply by e power minus g x and g dash x. और इसको मैंने इधर किया तो सर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो e power minus of f x f dash x, इसको इधर ले आओ। इस तरह से हम चीज़ों को लिख सकते हैं। अब इंटीग्रेट कर दो कि सर इंटीग्रेशन किया तो ये लो। अब इंटीग्रेशन आप करोगे तो सर इसको टी रखोगे तो ये डी टी पहले से ही आपके समक्ष है, तो सर ये तो हो गया हमारे पास minus of e power minus f x, minus minus ये प्लस हो जाएगा यहाँ पे e power minus of g x, constant यहाँ पे सी है, यहाँ तक आ चुका है, राइट। अब सर वन और एक्स बराबर वन और टू की बातें यहाँ पे कर रखी है हमें, जैसा कि यहाँ पे दिखाई भी दे रहा है, ठीक है। तो सर ये बात भी क्लियर है कि x बराबर वन रखने पर ही वही कांस्टेंट आएगा जो टू रखने पे आएगा। वन रखा तो क्या आया, minus of e power minus of f one plus e power minus of g one, ये वही कांस्टेंट है जो टू पे भी आने वाला है, minus of e power minus of f two plus e power of minus of g two, ठीक है। एफ वन की वैल्यू हमें पता है कि कितनी है, वन दे रखी है, तो यह हो गया हमारे पास minus one by e plus e power minus of g one is equals to f two, g two की वैल्यू वन दे रखी है, एफ टू की वैल्यू हमें पता भी नहीं है अभी तक, जी टू की वैल्यू वन, तो ये आ जाएगा प्लस का वन बाई ई, तो हमारे पास जो आया वो ये आ रहा है, ये आ जाएगा e power minus of f by two plus e power minus of g one is equals to two by e, ठीक है। अब क्लियरली सर दे सकते हैं कि ई पावर जो है माइनस ऑफ जी वन ज़रूर है, जी वन की वैल्यू हमें ज़रूर नहीं पता है, लेकिन ये ज़रूर है कि ये पॉजिटिव क्वांटिटी है, उधर जाके करोगे तो इसकी वैल्यू उससे तो कम ही आएगी। तो दोनों में यहाँ पे ऐसा ही है कि sir e power minus of f two की जो वैल्यू है वो टू बाई ई से तो कम ही आएगी, और similarly e power minus g one की जो वैल्यू है वो भी टू बाई ई से कम आएगी। अब आप दोनों साइड एल एन ले सकते हो, एल एन लिया तो ये माइनस एफ टू इधर less than L N two L N E minus one, similarly minus of g one less than L N two minus one, minus से आप मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा f two greater than one minus L N two G one greater than one minus L N two, ये हमारे पास दोनों ऑप्शन करेक्ट होने चाहिए। तो F two greater than one minus L N two, yes it is correct. G one greater than one minus L N two, ये भी यहाँ पे करेक्ट। तो ये करेक्ट होने का मतलब ये ऑटोमेटिकली हमारा क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया। तो आंसर आया हमारा B and C. I hope बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई दम वाली बात नहीं है। लेके हमें क्या करना था, इधर जो है सबमिट करके एफ एक्स को एफ एक्स के साथ लेके इंटीग्रेट किया, देन फाइनल हमारे पास इस रिजल्ट पे पहुंचे हैं। आई होप सारे बच्चों को यहाँ पे सही आंसर मिल गया होगा। कमेंट बॉक्स में आगे वाले क्वेश्चन का भी आपको जवाब देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो अगला सवाल JEE Advanced 2013 में पूछा हुआ ये सवाल है। The function this define uh, be a function, suppose that function f is twice differentiable और f0 f1 की वैल्यू हमें 0 दे रखी है। Satisfy this relation if the function e power minus x fx assume its minimum value in the interval this at 1 by 4, हमें बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट था। ठीक है, तो सबसे पहले एक रिलेशन की ओर हम ध्यान दें। ये लिखा हुआ है f double dash x minus of two times of f dash x plus of f x greater than equal to e power x. ठीक है, तो ई पावर एक्स हम डिवाइड मारेंगे तो ये आ जाएगा e power of minus x f double dash x minus two times of f dash x plus f dash x greater than equal to one. ठीक है, हम देख सकते हैं ये एग्जैक्ट Differential Equation जो है वो लिख रखा है, एग्जैक्ट इसका है ये e power of minus x f dash x minus of f dash x greater than equal to one. ठीक है, तो इसका मतलब इसका डिफरेंशिएशन जो है पॉजिटिव आ रहा है, which provide that e power minus of f x का जो डिफरेंशिएशन है f dash x minus of f x जो है वो आ रहा है यहाँ पे पॉजिटिव। ठीक है, तो इसको हम मानना कि कैपिटल एक्स है और हमें पता है कि ई पावर माइनस एक्स जो है वो मिनिमम वैल्यू जो है वन बाई फोर पैटर्न करता है, मतलब जीरो से वन बाई फोर ये डिक्रीजिंग फंक्शन होगा। ये चीज़ भी यहाँ पे दे दी गई है कि जीरो से वन बाई फोर में ये क्या होगा, डिक्रीजिंग फंक्शन होगा। तो एक्स जीरो से वन बाई फोर में ये फंक्शन डिक्रीजिंग होगा, that means e power minus of f x f dash x minus of f x less than zero होगा, तो which provided that f dash less than of f x. ठीक है, तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि यस सर जो है एफ डैश जो होगा वो लेस देन जो होगा एफ डैश है हमारे पास आ रहा है। ऐसा कुछ ऑप्शन यहाँ पे क्या दिख रहा है, जीरो से bye bye, yes option C यहाँ पे हमारा जो है मैच हो चुका है। तो इस वाले पार्ट का ऑप्शन सी आंसर आ जाएगा। अब इसका ही अगला पार्ट देखें कि क्या कंटिन्यूशन में है। So which of the following is true for x zero से वन, ये इसका सेकंड पार्ट है। तो हमने वापस रिलेशन को देखते हैं, f double dash f double dash x minus of two times of f dash x plus f x greater than equal to plus f x greater than equal to e power x, ठीक है। तो इसको हम अलग अलग तरह के स्प्लिट लिख करके लिख सकते हैं। तो यहाँ से आया f double dash x minus of f dash x minus of f dash x plus f x greater than equal to e power x. E power x से यहाँ पे डिवाइड मार सकते हैं, तो ये हमारे पास जो चीज़ आ जाएगी वो आ जाएगी e power of minus f f double dash x minus of f dash x and e power of minus x f dash x minus of f x greater than equal to one, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सर ये किसका एग्जैक्ट बन रहा है, ये बन रहा है e power of minus x f dash x का एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन बना, और ये भी एग्जैक्ट बना डिफरेंशिएशन किसका, e power minus x f x का। तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं e power of minus x f dash x minus of e power of minus x f x greater than equal to one, ठीक है। तो क्लियरली इसको अगेन लिखा जा सकता है d two double differentiation of e power of minus x f x, ये इसका डिफरेंशिएशन लिख सकता हूँ। ये हमारे देखिए ग्रेटर देन इक्वल टू वन, इसका मतलब ये जो है वो कॉन्केव अपवर्ड ग्राफ है। ये जो हमारा ग्राफ होगा ये होगा हमारा concave upward graph, concave upward graph. और हमें पता है कि एफ जीरो और एफ वन की वैल्यू जो है, जीरो सेवन की बात करनी है, एफ जीरो एफ वन दोनों की वैल्यू यहाँ पे जीरो दे रखी है। एफ जीरो और एफ वन दोनों की वैल्यू यहाँ पे जीरो होएगी और कॉनकेव अपवर्ड बनाना है तो हम देख सकते हैं इसको फाइव एक्स जीरो जीरो बनाए तो अपवर्ड है, जीरो पे वन है, तो कुछ इस तरह का ग्राफ जो है यहाँ पे रफली हम देख सकते हैं। और जीरो से वन के बीच में ही हमें देखना है, एक्स जीरो से वन के बीच में, तो क्लियरली बात है सर माइनस इन्फिनिटी से ये ऊपर की तरफ जो है वो ग्राफ आने की कोशिश करेगा जीरो से वन बाई फोर के बीच में, ठीक है। तो ये क्लियरली हम देख पा रहे हैं, ठीक है। तो अपर लिमिट जो होगी इसकी जीरो होगी और माइनस इन्फिनिटी से नीचे से ग्राफ आएगा, कॉनकेव अपवर्ड होगा और ग्राफ जो होगा वो नीचे आएगा, तो माइनस इन्फिनिटी से जीरो से वन बाय जीरो से वन में ये वाली चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी कॉनकेव अपवर्ड ग्राफ में। आई होप ये क्वेश्चन अच्छी तरीके से हमें आपको समझ में आ गया होगा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन JEE Advanced 2016 का ये सवाल है। सॉल्यूशन करो the differential equation this x greater than zero passes through the point one comma three. The solution इसमें से कौन सा करेक्ट है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले हम देख सकते हैं एक्स स्क्वायर फोर एक्स और फोर लिखा हुआ है, तो इसको हम लिख पाएंगे एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और यहाँ पे हम वाई कॉमन ले सकते हैं तो ये आ जाएगा x plus two d y by d x minus of y square is equals to zero x positive के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे सॉल्व करने के लिए मैंने x प्लस टू को t सब्सटीट्यूट किया, जैसे ही t सब्सटीट्यूट किया तो ये क्या बना हमारे लिए, t square plus t y, और ये आ जाएगा d y by d t, d t उधर मल्टीप्लाई होकर वाई स्क्वायर डी टी बन गया, और वाई स्क्वायर डी टी बना तो we can see that t square d y plus t y d y is equals to y square d t. ठीक है, अब t square d y is equals to y times of y d t minus of t d y हो गया। Y को y की टी स्क्वायर उधर डिवाइड मार दिया मैंने, तो dy बाय वाई, और यहाँ से मैं माइनस को भी कॉमन निकाल रहा हूँ तो ये हमारे पास आ जाएगा t d y minus of y d t divide by t square. इसका कारण हम देख पा रहे हैं कि ये सर लिखा हुआ है y बाई टी का एग्जैक्ट डिफरेंशियल ये बन जाएगा, दोनों साइड इंटीग्रेशन करना होगा हमें। सो ये आ जाएगा, माइनस को भले मल्टीप्लाई कर दें तो minus of l n of mod y, और ये हमारे पास क्या लिखा हुआ है, exact differentiation of y by t. ठीक है, so minus of l n of mod y is equals to y by t plus c, t का मतलब लिख लें x plus two plus c. अब हम देख सकते हैं कि c की वैल्यू निकालने के लिए ये जो कर्व है कहाँ से पास कर रहा है, वन कोमा थ्री से पास कर रहा है, एक्स वन वाई थ्री, तो ये हम देख सकते हैं minus of l n three और ये वन हो जाएगा तो माइनस वन, ये हमारे पास सी की वैल्यू आ रही है। ठीक है, तो ओवरऑल जो कर्व हमारे पास आया बच्चों वो ये आया l n of mod y plus y by x plus two, और सी की वैल्यू हमारी कितनी आई, minus l n three minus one, minus of l n three और minus one is equals to zero. ये हमारे पास जो है बच्चे कर्व आ चुका है। ठीक है, अब ऑप्शन देखें, intersect y is equals to x plus two x plus two, तो ऑप्शन ए के लिए y बराबर हमें x प्लस टू यहाँ पे सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा। जैसे ही आप x plus two x greater than zero है तो ये हमारे पास आ जाएगा mod of x plus two, ये तो वन हो जाएगा, वन से one cancel, that is equal to l n three. तो यहाँ से हमने सॉल्व करने के बाद तुरंत हम देख पा रहे हैं कि सर या तो x बराबर वन होगा या माइनस फाइव होगा। माइनस फाइव हो नहीं सकता, उसका कारण क्योंकि x सर पॉजिटिव है, तो ये एक ही पॉइंट आया, इसका मतलब ये एक पॉइंट पे तो इंटरसेक्ट करेगा बिल्कुल। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे बच्चों क्या हो जाता है, बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, अब देखिए intersect y is equal to x plus two का होल स्क्वायर। अब जैसे y बराबर x प्लस टू का होल स्क्वायर, x प्लस टू के होल स्क्वायर में जाएंगे तो ये आ जाएगा l n of two times of x plus two, क्योंकि वैसे ही x पॉजिटिव है, प्लस ये आ जाएगा x प्लस टू और इधर आ जाएगा वन प्लस एल एन थ्री। तो हम देख सकते हैं कि सर वैसे भी ये जो हमारे पास आएगा वो वैसे भी two L N two plus two से तो ज़्यादा ही है, बिकॉज x जो है वो पॉजिटिव है। तो ये कभी भी L H S R H S के बराबर नहीं आ पाएगा, क्योंकि वैसे ही यहाँ पे देख सकते हैं two L N two plus two से ही ज़्यादा आएगा, क्योंकि x वैसे ही क्या हो रहा है, पॉजिटिव। तो क्लियरली जो है ये इंटरसेक्ट नहीं करेगा। Then does not intersect y is equal to x plus three का होल स्क्वायर, इस ऑप्शन को चेक कर लेते हैं। तो x प्लस थ्री का होल स्क्वायर यहाँ पे हमने रखा, ये आ जाएगा x प्लस थ्री का होल स्क्वायर, वैसे ही पॉजिटिव है, प्लस x प्लस थ्री का whole square x plus two minus of L N three है तो ये डिवाइड में आ गया वैसे ही, minus one is equals to zero. क्या ये कभी जीरो हो पाएगा? हमें पता है सर कि जो x हमारा है वो पॉजिटिव है, तो इसका मतलब जो x प्लस थ्री का होल स्क्वायर सर वैसे ही थ्री से पॉजिटिव मतलब ज़्यादा ही रहेगा, और x प्लस थ्री का जो होल स्क्वायर है सर वैसे ही x प्लस टू से भी यहाँ पे क्या रहने वाला है, जो है ज़्यादा ही रहने वाला है, क्योंकि y is equals to x plus three के लिए हमें यहाँ पे चेक करना पड़ेगा। तो सर ऑब्वियस बात है इससे ज़्यादा है, तो ये ऑब्वियस बात है माइनस वन होगा तो भी पॉजिटिव आएगा, तो इक्वल टू जीरो कभी भी नहीं आ पाएगा, तो बिल्कुल ठीक है कि ये इंटरसेक्ट नहीं करेगा। तो ऑप्शन डी भी हमारा बच्चों क्या हो गया, करेक्ट हो गया। तो ऑप्शन ए और option D are the correct option for this question. तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, पहले आपको Differential Equation को सॉल्व करना था, उसके बाद एक एक ऑप्शन करके चेक करना था। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला सवाल JEE Advanced 2022 में पूछा हुआ ये सवाल है। क्या सवाल है देखें, for x belongs to R let the function y, y x be the solution of this differential equation. तो हमें देखना है कि कौन सा करेक्ट हो सकता है कौन सा नहीं। तो सबसे पहले इस पहले इस इक्वेशन को समझें। Dy by dx plus twelve y is equals to cos of pi by twelve. तो हम देख सकते हैं सर ये तो वैसे ही लीनियर Differential Equation बन रही है, दिख रहा है। तो पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल देते हैं, e power of twelve d x which is equals to e power twelve x. ठीक है, बस सॉल्यूशन लिखने की बारी है। Y multiply by e power twelve x integration of e power twelve x. अब इस तरह का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला जो है आपने क्लास में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ रखा होगा, वही वाला e की power a x cos beta x, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है वो डायरेक्ट लिख लेता हूँ मैं, ई पावर ट्वेल्व एक्स। ठीक है, तो हमें इस तरह की इंटीग्रेशन जो है बहुत अच्छी तरह से आदत है। ए स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर मतलब पाई बाय ट्वेल्व का square bracket twelve into cos of pi by twelve x plus pi by twelve multiply by sine of pi by twelve x plus c. ठीक है, तो ये हमारे पास इसका क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन आ जाएगा। तो वापस लिख देता हूँ मैं, y into e power twelve x is equals to e power twelve x twelve square plus pi by twelve का होल स्क्वायर, और यहाँ पे twelve multiply by cos of pi by twelve x plus pi by twelve of sine of pi by twelve x plus c. ये हमारे पास इंटीग्रेशन, ठीक है, डायरेक्ट फॉर्मूले से हम देख सकते हैं e power a x plus cos b x के फॉर्मूले से आया है। अब वाई जीरो पे ये हम देख सकते हैं सर कि एक्स भी यहाँ पे क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, एक्स जीरो पे वाई भी जीरो, तो वाई जीरो हो गया, एक्स जीरो हो गया, ये हमारे पास वन आ गया। तो हम देख सकते हैं कि जो सी की वैल्यू आ रही है हमारे पास कितनी आ गई फिर, c is equals to minus of twelve, twelve square plus pi by twelve square आ जाएगा। क्लियर? तो ये हमारे पास क्या आ गई, इसकी वैल्यू आ गई। Now y multiply by e power twelve x is equals to e power twelve x, ठीक है, ये ट्वेल्व स्क्वायर ऊपर ऊपर तो ये तो हो जाएगा ट्वेल्व की power four plus pi square, ये आ जाएगा बारह स्क्वायर, और ब्रैकेट में हमारे पास क्या चल रहा है, twelve of cos of pi by twelve x plus pi by twelve sine of pi by twelve x, और सी की वैल्यू हमारे पास जाइए अभी ट्वेल्व स्क्वायर, मतलब इसको भी अपन कर दें तो ये आ जाएगा twelve power four plus pi square, ये ऊपर आएगा ए क्यूब। ये हमारे पास जो है इसकी वैल्यू आ गई। ई पावर ट्वेल्व एक्स आप डिवाइड कर दें तो ई पावर एक्स से हमने डिवाइड करने के बाद हमारे पास क्या आया, क्या हम ओवरऑल भी कॉमन ले पाएंगे सर? बिल्कुल, ये ओवरऑल भी common e power twelve x से आप कॉमन ले सकते हैं, बिल्कुल लिया जा सकता है। तो ये हमारे पास जो आएगी चीज़ें वो देखें एक बार, ट्वेल्व ई पावर एक्स ई पावर एक्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल आ जाएगा, ट्वेल्व स्क्वायर बाहर आ सकता है, राइट, और ट्वेल्व स्क्वायर बाहर आने के बाद जो हमारे पास बचेगा वो बनेगा twelve power four plus pi square, that is equals to twelve cos of pi by twelve x plus pi by twelve sine of pi by twelve x minus e power of minus two x multiply by बारह, ये चीज़ आ जाएगी यहाँ पे। और ये तो मैंने वैसे ही बाहर क्या ले लिया है, कॉमन ले लिया, तो ये पूरा ब्रैकेट में आ गया। अब ऑब्वियस बात है सर, इस पूरे एक्सप्रेशन में वाई के एक्सप्रेशन ई पावर जो है माइनस टू एक्स इन्वॉल्व है, जो कि नॉन पीरियोडिक होता है, तो ऑप्शन डी तो वैसे ही यहाँ पे हमारा क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया। अब इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग है नहीं, तो हमें पता है कि सर इस तरह का जो एक्सप्रेशन जब भी होता है तो इसकी जो वैल्यू फ्लक्चुएट करती है, ये फ्लक्चुएट भी किस में करेगी, minus of twelve square plus pi by twelve square से root of twelve square plus pi by twelve का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये वैल्यू माइनस नेगेटिव से यहाँ पे पॉजिटिव आएगी और एक्स ग्रेटर देन जीरो, तो यहाँ पे इंक्रीजिंग भी हो सकता है और डिक्रीजिंग भी ये फंक्शन हो सकता है, तो हम कह नहीं सकते कि ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग ही होगा, ठीक है। तो ये फ्लक्चुएट करेगी वैल्यू, तो इसका मतलब ऑप्शन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन तो सर नहीं हुआ है तो पूरा, क्योंकि जो वैल्यू है फ्लक्चुएट कर रही है, इसका मतलब सर ऑप्शन सी यहाँ पे क्या है, यही बचा है, तो बिल्कुल ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो कभी कभी इस तरह से भी बच्चों क्वेश्चंस जो हैं हमारे इजीली सॉल्व हो जाते हैं कि सर चार ऑप्शन थे, तीन को हमने यहाँ पे गलत साबित कर दिया, तो ऑब्वियस बात है चौथा जो ऑप्शन होगा वो हमारे लिए ही मौजूद है। क्लियर? आई होप ये सवाल भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। क्लियर? आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला सवाल हम देख सकते हैं JEE Advanced 2018 में पूछा हुआ ये सवाल कि फंक्शन है जीरो से पाई या ट्वाइस डिफरेंशिएबल फंक्शन को जिस तरह का रिलेशन दे रखा है, पाई बाई सिक्स पे pi minus pi by twelve है, तो हमें देखना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। तो सबसे पहले ऑब्वियस बात है सर एल हॉपिटल रूल लगाना पड़ेगा, जीरो बाई जीरो है तो हमने एल हॉपिटल यहाँ पे लगाया है, टी के रिस्पेक्ट में लगाएंगे तो ये हो जाएगा, टी के रिस्पेक्ट में लगाने के बाद f x cos t minus of f dash t sine x divide by one, और ये लिमिट चल रही है अपनी टी टेंडिंग टुवर्ड्स एक्स, यहाँ पे दे रखा है साइन स्क्वायर एक्स। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अब कोई दिक्कत नहीं, आप तो टी बराबर एक्स लिख सकते हो, तो ये आ जाएगा f x cos x minus of f dash x sine of x is equals to sine square x. Sine square को मैंने यहाँ पे डिवाइड बांट दिया और यहाँ पे माइनस भी कॉमन निकाल दिया, तो क्या बन रहा है देखें, ये बनेगा f dash x sine x minus of f x cos x divide by sine square x is equals to one. तो क्लियरली हम देख पा रहे हैं कि सर ये एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन किसका बन गया, ये हमारे पास बन गया sir f x divide by sine x का एग्जैक्ट ये डिफरेंशिएशन बन चुका है, ठीक है। You by we करके देख सकते हैं, साइन स्क्वायर देन ये दोनों साइड आप इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा F x divide by sine x is equals to minus x plus c. C के लिए कैसे निकाल सकते हैं, पाई बाय सिक्स पे माइनस पाई बाय ट्वेल्व, तो एक्स बराबर पाई बाय सिक्स पे ये कितना है, माइनस पाई बाय ट्वेल्व, तो ये हम लिख सकते हैं यहाँ पे minus pi by twelve divide by pi by six पे ये वैल्यू हो जाएगी वन बाई टू, ये आ जाएगी माइनस पाई बाई सिक्स। तो हम देख सकते हैं सी की जो वैल्यू निकल के आ रही है वो जीरो निकल के आ रही है। सी की वैल्यू जीरो निकलने का मतलब एफ एक्स हमारे लिए ऑन हो चुका है, माइनस एक्स है और साइन एक्स है, ये हमारा एफ एक्स यहां से निकल के आ चुका है। अब ऑप्शन में देखने की कोशिश करते हैं क्या है, क्या पाई बाई फोर पे pi by four root two आ रहा है, एक्स बराबर पाई बाई फोर रखने पर हमारे पास जो वैल्यू आएगी ये आ जाएगी minus pi by four one by root two minus pi by four root two. तो ये तो प्लस लिख रखा है, तो ये ऑप्शन हमारा क्या हो गया, रिजेक्ट हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे देखें f x less than this for all x below जो है जीरो से पाई, तो हमें सर पता है कि एफ एक्स जो हमारे पास निकल के आया है वो हम देख पा रहे हैं कितना है, and we know that sine x जो होता है वो जीरो से साइन एक्स बड़ा होता है x minus x cube by three factorial जैसे फॉर एक्स ग्रेटर देन जीरो की मैं बात कर रहा हूँ। क्लियर है? तो यहाँ से मैंने क्या किया बच्चों, माइनस एक्स का मल्टीप्लीकेशन किया, तो माइनस एक्स मल्टीप्लाई करूंगा तो minus x sine x, inequality का मुंह चेंज करना पड़ेगा, ये आ जाएगा minus of x square plus x power four by six. और हमें पता है sir minus x sine x का मायने क्या है कि सर ये तो एफ एक्स है, f x less than x power four six minus of x square. क्या इस तरह की चीज़ें दिख रही है? बिल्कुल सर, यहाँ पे इस तरह की चीज़ें दिख गई। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो चुका है। ऑप्शन सी देखें, देयर एग्जिस्ट अल्फा जीरो से pi such that f dash alpha zero, क्या ये बात सच है? देखो कि सर एफ एक्स तो हमारे पास ये आया है माइनस एक्स साइन एक्स, क्या हम एफ डैश एक्स निकाल सकते हैं? बिल्कुल, ये आ जाएगा हमारे पास माइनस एक्स कॉस एक्स और ये आ जाएगा minus of sine x that is equals to zero. ये जीरो हमें करना है, तो यहां से निकल के आया सर कि टेन एक्स बराबर माइनस एक्स, तो सर जीरो से पाई में ग्राफ देख लेंगे, अगर इंटरसेक्ट कर रहा होगा तो काम बन जाएगा। ठीक है, तो माइनस एक्स का ग्राफ तो ठीक है, आ, ये हम देख सकते हैं, ये सर पाई है, आ, ये हमारा पाई बाई टू है, ठीक है, तो यहाँ तक आता है और माइनस जो है एक्स का ग्राफ है कुछ इस अंदाज में जाएगा। तो हम देख सकते हैं कि सर ये तो इंटरसेक्ट तो कर ही रहा है और ओपन इंटरवल की बात कर रहा है, तो जीरो से पाई में ऑब्वियस बात है एग्जिस्ट करेगा एक अल्फा जिसके लिए एफ डैश अल्फा जीरो होगा, बिल्कुल करेगा। ठीक है, तो ऑप्शन सी भी हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। अभी कह रहा है कि f double dash pi by two और एफ पाई बाई टू मिलके क्या जीरो बन पा रहा है, तो पहले एफ पाई बाई टू की वैल्यू निकालें। तो एफ पाई बाई टू की वैल्यू हमने यहाँ पे इजीली निकाल के देखी तो ये आ जाएगा माइनस पाई बाई टू। वो क्या एफ डैश एक्स तो हम पहले से निकाल चुके हैं, तो एफ डबल डैश एक्स निकालें। तो sir f double dash x निकाला तो ये हमारे पास आ रहा है x sine x minus cos x minus of cos x, ठीक है। और ये पाई बाई टू के लिए चेक करना है हमें, तो पाई बाई टू ये जीरो, ये जीरो और ये पाई बाई टू, तो मतलब प्लस का पाई बाई टू आएगा। ये प्लस का पाई बाई टू, ये माइनस का पाई बाई टू, दोनों मिला के जीरो तो हो ही जाएगा। F pi by two plus f double dash pi by two मिल के जीरो हो जाएगा। तो बिल्कुल ऑप्शन डी भी हमारा क्या हुआ, करेक्ट हुआ। तो correct answer for this question B C D, ये हमारा बच्चों क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। I hope ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। क्लियर? तो बच्चों Differential Equation की कहानी में है यही था। I hope पूरा सेशन आपने बहुत अच्छी तरह से एंजॉय किया होगा, कमेंट बॉक्स में आंसर भी यहाँ पे डाला होगा, खुद से सॉल्व करके मज़ा भी आया होगा, ठीक है। और अंत में जाते जाते मैं यही बच्चों को हमेशा बोलता हूँ कि हमेशा हमें प्रयास करना नहीं छोड़ना है, क्योंकि वो कहता है ना, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात के सिल पर पड़त निशान। अर्थात कि भाई जब आपने देखा होगा कि जब भी कुएं के यहाँ जाते हो तो वो रस्सी जो है वो पत्थर, सील मतलब पत्थर से बार बार खींचने पर वो जो कोमल रस्सी है वो भी उस पत्थर पे निशान बना देती है, ठीक है। तो इसका मतलब बार बार उस चीज़ को रगड़ लगने से वो काम हो जाता है। तो हमेशा ध्यान रखें, हमें भी प्रयास करना नहीं छोड़ना है। जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है ऐसा नहीं कि छोड़ दिया, अंतिम समय तक पूरे अच्छी तरह से डटे रहना है, ठीक है। तो इस सेशन में इतना ही, ऑल द बेस्ट।